हाई दोस्तों कैसे हैं आप सभी में डॉक्टर अनेज्यास फिर से अपने यूट्यूब चल पर आप सभी का स्वागत कर रहा हूं और आशा करना हूं कि आप सभी ठीक है मस्त है इंजोई तो क्या कर रहे हैं अब कल तो अपना एक्जाम है पूर्थ यूनिट और फिफ यून कोशिश चल रही है जैसे देशे थोड़ा इसको वेंटिलेंटर पर स्टाक किया है लेकिन आपके खातिर फोर्थ और फिफ यूनिट का रिवीज़न कराने का मैंने भी प्रण्ड लिया है और कुछ इस तरी के से कराने का प्रण्ड लिया है इंपोर्टन क्योशन डाल के मै सचों की डिमांड की कारण मेरे को फिर आना बड़ा और फोर्थ और फिफ यूनिट का आपके में एक्जाम के लिए आना मेरा उद्देश यदा ठीक है हाँ तो अपन डारेक्ट शुरू करता है क्योंकि इदर उदर की बाते हैं मेरे से भी हो नहीं रही है ठीक है एनालिज आएक के जो से आरही है अबिये रिशु क्या है अनलिस सब्सक्राइश क्या है और यह ठीक फैले मैं आपको त्योरी के और अब करवाने कर्वाताहों कि अगर आप अकाउंट्स के है या नौन अकाउंट्स के है आप फोड़ दो बेकर, कैसे, चलिए, इतला बरोसा, अगर आप मेरे से वीडियो मांग रहे हैं, और आप पूछ रहे हैं, तो आपको मेरे उपपर बरोसा है, तो मैं आपका बरोसा गिरने नहीं दे सकता हूं, तो चलिए, पहले, बुकिश थोरी पढ़ लेते हैं कि क्या लिखा ह analysis of the financial statement, और क्या question आएगा, वो भी मैं बता देता हूं, analysis of the financial statement कहता है, it is the process of analyzing company financial statement of decision making purpose, यानि company के जो financial statement होते हैं, उनको decision making purpose से analysis करना, अब यह तो हो गई, बुक के बाद, जिसको अपन ने रख दिया किनारे, अब अपन आते हैं, analysis, अब यह analysis है क्या, analysis का मतलब, जो company के data होते हैं, जो company का financial statement होता है, उनको check करके कोई decision लेना, अब यह decision कौन लेता है, जैसे कि कोई shareholder company में पैसा लगाना है, नहीं लगाना, company की growth अच्छी है, नहीं गानी, investors जो हैं, company को loan देने वाले हैं, वो सभी analysis का, तो इसके लिए different tools होते हैं, अब यह पह cash flow statement, fund flow statement, ठीक है, इसके अलावा वो किसका analysis करता है, मुक्यदा, balance sheet का, यह वो statement है, जिनका analysis किया जाता है, यह वो statement है, जिनका analysis किया जाता है, बोलते बोलते थोड़ी मेरी आवाज भी सही होने लगी, cash flow, fund flow और balance sheet, यानि कि यह जो तीन elements हैं, जिनके त्रूँ कोई भी company में हमको decision लेना है, तो हम cash flow का analysis करते हैं, fund flow का analysis करते हैं, और balance sheet का analysis करते हैं, लेकिन क्या balance sheet की assets और liability देखकर, कोई एक Mr. Pintu जो है, या हमारे Mr. Pintu जो है, यह decision ले सकते हैं कि balance sheet देखकर, इनको invest करना चाहिए उस company में या नहीं करना चाहिए, अगर यह non commerce वेग्राउंड के हैं, तो इनको बिल्कूल ही पता नहीं चलेगा, कि क्या करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, या बड़े बड़े जब data देखेंगें, पंद्रा लाग, अठरा लाग, सत्रा लाग, तो एक commerce के विद्यार्थी को भी पता नहीं चलता, तो इसके लिए सबसे most effective tool होता है ratio analysis, क्या tool होता है ratio analysis, वैसे different kinds of tools हैं, जिसे trend analysis है हमारा, trend analysis है, इसके अलावा weighted leverage का analysis है, इसके लिए company की sales growth का analysis है, लेकिन इसके अंदर जो most promising या most prompt analysis माना जाता है, जो हर किसी को समझ में आ जाए, उसको बोलते है ratio analysis, ठीक, अब ये ratio analysis किसका होगा सर, अभी याद रगना, आपके course में केवल balance sheet का है, किसका है, balance sheet, और कभी-कभी exam में final account से भी, यानि कि trading और P&L से भी पूछ लेता है, यानि कि balance sheet का ratio analysis और trading और P&L का ratio analysis, यानि कि इनके data के help के through हमको ratio analysis करना है, अब सर, ratio क्या होता है, यहाँ पर एक word निकल कर आया ratio, 10th class से पढ़ रहे हैं, अरे सर, ratio यानि कि ratio, तो ratio को ratio नहीं याद करना है, अपन को ratio का मतलब होता है, दो variable के बीच में, A और B के बीच में, जो relation होता है, क्या होता है, relation होता है, उसको ही तो हम भाईया ratio बोलते हैं, जैसे इतके बीच में relation है, 1 is to 5 का, क्या relation है, 1 is to 5 का, तो इसको क्या बोलेंगे, ratio बोलेंगे, यानि कि A यदि 1 है, तो B जो है, वो 5 है, जैसे A यदि 20 है, तो B जो है, वो 100 है, यह इसका ratio आया, ठीक है, यानि A और B जो दो variable हैं, इनके बीच के relationship को ही ratio बोलते हैं, दूसरे यह कितने तरीके से लिखे जाते हैं, यह लिखने का तरीका, पहला तो यह है, आप इनको fraction में लिख सकते हो, 1 is to 5, यह होता है fraction में, ठीक है, दूसरा इसको normal terminology, 1 is to 5, आप ऐसे लिख सकते हो, ठीक है, एक होता है, पाँचवा, फिफ्थ, पाँचवा, यानि कि A कितना पाँचवा हिस्सा है, A, B का पाँचवा हिस्सा है, और फिफ्थ टाइम, इसको क्या लिखोगे, सॉरी, इसको लिखोगे, फिफ्थ, टाइम, तीन तरीके के more common मैंने आपको सिखाए, कहीं पे activity ratio है, कहीं पे क्या है, कौन से ratios है, यह बात तो अपनी अगर हो पई, लेकिन ratio analysis क्या होता है, अब इसका benefit बताते हैं, यह benefit अभी अपन theory में चल रहा है, न, numerical शुरू नहीं किया है, जब अपन theory करेंगे, और उसका answer write-up करेंगे, तब भी यह ratio के type, यह ratio के meaning, यह ratio के definition, यह साब लिखनी होती है, जिसे मान लेते हैं, A company और B company, यह दोनों company हैं, A company 10,000 रुपे profit earn करती है, कितना 10,000 रुपे करती है, और B company, 20,000 रुपे का profit earn करती है, तो अगर कोई पुछता है आपसे, कि आपको A में invest करना है, या B में invest करना है, थोड़ा सा इदर कर दूँ, चलिए, आपको पूछता है, A में invest करना है, या B में invest करना है, तो आप क्या बोलेंगे, अरे सर, B में invest करने हैं, 20,000 रुपे का profit कमारी, लेकिन आप इसमें इन्वेस्टमेंट हुआ है एने इन्वेस्टमेंट किया था 20,000 रुपे और बी ने इन्वेस्टमेंट किया था 2,000 रुपे कितना investment किया 2,00,000 अभी थोड़ा आराम आराम से चल रहे हैं खौले खौले ए ने profit कमाया 10,000 रुपे और ए ने investment किया 20,000 रुपे का बी ने profit कमाया 2,00,000 रुपे और बी ने investment किया 2,00,000 रुपे का यानि यहां पर आप ratio निकालोगे तो ratio निकालोगे आपको चीज समझ में यानि कि 2 रुपे लगाओगे तो 1 रुपे कमाओगे 10 रुपे लगाओगे तो 1 रुपे कमाओगे अब आप बताईए कि कितमे भाईसा लगाएंगे देखिये ratio का यह benefit होता है कि ratio हमें एक overview देता है decision making लेने में help करता है कि कौन सी company अच्छी है कौन सी company खराब है यह इस तर और रेश्यो यसीज जो होता है काफी fruitful होता है कभी हल्फुल होता है अब रेश्यो ऊलसा किया होते हैं टो अटेज सेकर दांटेजन होते है यह सबसे पहला अंटेज warranty होता है क५ वह टो अनडरस्टेंड तेकेंड accurate होता है तीसरा quick होता है फास हम ratio calculate कर सकते हैं easy to understand होता है accurate होता है quick होता है और ratio non commerce के विद्यार्थी भी समझ पाते हैं तीन advantage बहुत है चोथा भी बहुत सार वेसे तो 10-12 एडवांटेज आपके बुक के अंदर दिये हैं जैसे कि ये एक्चुल रिप्रेजेंटेशन करता है कंपनी की फैनेशलिस इंच रिलाइबल होता है रिलेवेंस होता है ये तीन पॉइंट इसमें भी लेएदर रिलाइबल होता है एक्यूरेट होता है ये इसके डिसद्वांटेज की बात करता हूं तो यह बेज़ड़न डेटा होता है किसके बेज़ड होता है अगर डेटा के बेज़़ है तो अगर यूमन एरा है अगर वो बुक्स अब अकांट्स में गलत लिखाये तो रेशो तो गलत आएगा ही दूसरा बेज़ड़न डेटा होता है और लिए क्वांटिटेटिव चीज़ें टेटिव चीज़ें नहीं बताता है जैसे कि जो नंबर में उनको डिफाइब कर पाता है रंगण रुंब उसकिन साज़ेशन में रहता वह नहीं बताता है मार्केट कंडिशन के तीनों की नाम है अब कुष अलग अलग होती है zone 3 क्योंड लिruit ना सेल्स किति मार्केट कंडिशन क्या है या टेक्ना बढड़ा है नहीं बता पाता यानि कि government ने tax बढ़ा दिया हमारा profit कम हो गया तो यही बुलेगा कि profit कम हुआ किस कारण से कम हुआ यह कुछ इसके disadvantage है कुछ advantage characteristics चैनल होती है material होता है reliable होता है यह उसके normal सारे के सारे point है I hope ratio analysis की basic जो फंडामेंटाल अभी तक आपको क्लियर हो गई होगी आगे बढ़ता हूं रेशो कितने तरीके के हैं वैसे तो यहां बहुत सार दे रखें आजाओ चार्ट में क्या कह रहे हैं या जी रेशो चार्ट में कह रहे हैं कि लिक्विडिटी रेशो है प्रोफिटेबिलिटी ताइप आता है यह एक दूसरा रेशो का टाइप आता है यह यानिकी अंदर इसा नहीं होगा यहां से पुझ लेगा पांच में से एक ब्लंक पूरा पूरा आएगा अब वैसे तो प्रोफिटेबिलिटी पे थे अंदर और भी है लेकिन यह पांच इसानवरें पे पॉइं च्रिकष सबस्क्राइन, टs. 50 अगया 50 रुपए के लेनादर कड़े हैं, और मेरे पास अभी कितने रुपए है, गले में कितने रुपए है, 100 रुपए, तो क्या है अच्छी पंडिशन्? बहुत अच्छी पंडिशन् है, 50 ही चुकाना है लेकिन दोस्तों उन 50 का मैंने अच्छे तरीके से इस्तमान लीग या नी 100 रुपे मेरे गल्ले में थे मैंने क्यों 50 का ही सामान खरी था 100 रुपे गल्ले में होने ची और मांगने वाले भी 100 रुपे होने ची यह देट इस करंट रेशो रिक रेशो खुत रुपे प्रोफिड याले वे रांजी और सपांगरी देफट रीशो में क्या होता है अंधर कब आट् Radiveness इन्वेंट्री रिसेवर टॉटल सेल्स का मतलब यहां पर नेट सेल्स यानि सेल्स माइनस सेल्स रिटन से इसेट्स के मुकाबले में कित्ती सेल्स हो रही है अर्निंग रेशो प्रॉफिट अर्निंग यानि कि कितना हम कमा पा रहे हैं और अगर एक चीज याद नहीं हुई हो तो गवराने की जरुवत नहीं है मैं आपको रेशो याद भी करवाने की पूरी कोशिश कर रहा हूं और और पर करवाना सिखा दूँगा और आधसद्मा याद रईना जिसे भी क्क मपेर करते हैं कि वह हमेशा वहाख में और जिसका कम पेर ह होडाई है वह उपर होता है बस इतना रहिकले ना हर रोएशो बन जाएगा जिसका पर ने में जैसे कि कर रहे हैं हम किसका comparison कर रहे थे profit का compare total sales से या capital employment से कर रहे थे profit और comparison किस से हो रहा था नीचे अरे profit 10,000 का था बट उसको compare किस से कर रहे थे हम investment से तो यह एक लाग को हमने नीचे रखा था sorry दो लाग को नीचे रखा 20,000 का हाँ इसका एक लाग को नीचे रखूंगा अगर मैं तो यह employee capital employment आ गया है यह profit आ गया है जिसको compare करते हैं वो उपर और जिससे compare होता है वो नीचे यह हमेशा जीवन का भी यही फंडा रखिएगा अब liquidity ratio is the well known ratio तीन तरीके के ratio होते हैं अगर फिर भी ना समझ में आए तो दोस्तों केवल formula याद कर जाना आदा question आपको वही से मिल जाएगा question में सीधे-सीधे formula आप put on करोगे एक current assets जी भी होगी current liability लिखी भी होगी exam में आगर आपको formula याद है ऐसे मैंने यह देखा है जो मेरे MBA के भूत-बुर्व student रहे हैं वह ratio के question within 10 minutes के अंदर सारे कर लिया करते थे पांच मिनिट के अंदर बड़े से बड़ा question निवटा दे दे मैं कुछ नहीं करता था मैं उनको basic fund बताता था और ratio के formula याद करोगा दे और सीधा-सीधा question आता है कोच घुमा फिरा के इसके अंदर क्यों नहीं आता तो आईये formula देट लेते हैं formula सबसे पहला कौन सा करहा है अच्छा एक त्योरी मैं आपको यह बता दी कि liquidity चेक करने के लिए करी जाती है पॉर्मुला पहले formula क्या रहे है पहला formula करहा है current ratio current ratio का formula क्या है current assets current assets divided by current liability को यह आपका तो MBA है इसलिए इसमें current assets भी दिए होगी current liability भी दिए होगी अब पहला ही formula है सबसे सिंपल फॉर्मुला है current assets divided by current liability क्विक रेशो क्विक रेशो लिक्विट assets divided by current liability अब यह से liquid assets क्या होती है जो current assets है ना हमारी current assets क्या होती है bank होती है cash होता है stock होता है तो current assets में से आप stock minus कर दो क्या minus कर दो stock minus कर दो तो लिक्विट assets आ जाती है और डिवाइड बाइड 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 लाइबिलिटी यह आपको क्विक रेशो लिक्विट रेशो यह छोड़ दो है बस यह मिटा दिया कोर्स का हिस्सा एक्जाम में नहीं आया आपन बात में किसी दिन किसी क्लास में समझेंगे दो याद रखना करेंट रेशो और कोई करेंश बात खतम इतना मुझे बरुसा रखोंए यह आया तो मेरे को कमेंट करकर गालिया सुना देना लेकिन यह नहीं आने वाला है जहां तक मेरा वरुसा है क्योंकि कभी भी मैंने एंब्स पर यह रेशो नहीं देखा है अब नेक्स अब इसके अंदर तो बहुत ही सिंपल रेशो आते हैं कौन से रेशो होता है अच्छा ग्रोस प्रोफिट एक्जाम में दिया वा होता है लिखा है नेट सेल्स नेट सेल्स का मतलब याद रगना है कि एकदाम में हमेशा आता है कि सेल्स दे रखी होती है तो उसमें से सेल्स रिटन माइनस करना होता है तो हमारे पास नेट सेल्स आ जादी सेल्स माइनस सेल्स रिटन इक्वल तो अरे एक लाग उर्पे का सामान बेचा था तो ग्राग ने आके 10,000 का मुझे वापिस कर दिया तो वास्तविक सेल तो 90,000 की हुई एक लग का सामन बेचा था 10,000 का वापिस कर दिया तो वास्तविक सेल कितनी हुई 90,000 की हुई तो gross profit upon net sales into 100 ये percentage में आएगा जब भी into 100 यानि की अगर मान लेते हैं 2000 रुपे का लाप कमाया 2000 रुपे का लाप कमाया 20,000 रुपे की sales करके तो ये वाला जो ratio रहेगा कितना रहेगा यहाँ पर 10% यानि ये ratio इस तरीके से लिखेंगे ये ratio को 10% से यानि की याद रगना profitability के जित्ते भी ratio होंगे percentage में शो होंगे into 100 लगाया जाता है net profit का भी सेम रहता है इसके अंदर important ratio में आपको बता देता हूँ पहला gross profit ratio दूसरा net operating ratio और तीसरा return on investment return on investment after interest and tax divided by shareholder funds यानि की number of shareholder into लिखा हुआ होगा ये shareholder ये सारी चीज़े दीवी होती एक्जाम के अंदर ये सारी चीज़े दीवी होगी आपको question भी करवाऊंगा अगर आज तागत रहे गई फिफ यूनिट के बाद तो ratio analysis के अपन question भी करेंगे आगे आगे मांच वो complete होगा है बारा तक यहां तक है अब बारा के अंदर अर्णिंग पर share dividend payout return on capital earning per dividend price earning net profit तो सर याद किसे करें इतने सारे मैंने क्या बोला था मैंने यह बोला था जिसका comparison हो रहा है वह वह उपर रहेंगे तो dividend payout करना है अपन को तो dividend per equity share उपर कर दो और किससे करते हैं यह earning per share से करते हैं into hundred earning per share करना है तो यह preference net profit after tax उपर रहेगा डिवाइड वाइग ग्रोस केपिटल इंप्लोइड इंटू हंड्रेड अभी capital employed का है price earning ratio का price per share उपर आ जाता है यह formula तो आपको याद करने पड़ेंगे इसकी ट्रिक केवल यही है कि नीचे comparison वाला लेगा और जिसको compare करते हैं वो उपर रहेगा और यह simple formula है इसके अंदर भी earning per share वाला important है dividend वाला important है price earning वाला important है और return on capital वाला यानि कि पिछले के 5 और इधर के टोटल profitability में नो रेशो आपको यार करने टोटल ग्यारा ही रेशो हुए कित्ते रेशो हुए ग्यारा फॉर्मुला आगे आ जाता है solvency ratio अब solvency ratio में मैंने देखो यहां पर कित्ते सारे बताए थे आपको कहां यह रहा solvency ratio के अंदर दो रेशो बतायते डेफ्ट इक्विटी और इंट्रेस कवरेज और जब मैं एक्जाम के अंदर आपके लिए लेकर आया हूं तो केवल यह की रेशो लेकर आया हूं solvency ratio डेफ्ट इक्विटी इंट्रेस कवरेज कुछ भी नहीं भलाना दिमा का केवल यह फॉर्मुला सीधा सीधा थोड़ा और बढ़ा कर दूब दूब तीक है क्या लिगा है net profit after tax plus depreciation यहां पर क्या लिगा है depreciation को add कर दिया net profit after tax plus depreciation divide by short term liability plus long term liability अब यह short term long term liability नहीं इसको लिख देना टोटल लाइबिलेटिग है वो तो confuse करने के लिए उसमें लिख देता है अब अब हम सर कैसे याद करें इसको इसको याद करवा दो तो सर जो solvency ratio है इसका formula क्या है solvency ratio का formula आपको क्या बोलना है net profit after tax plus depreciation divide by total liability इत्ता सिंपल है अब यहां पर net profit दिया वाओगा और tax दे रखा होगा तो after tax निकलना है तो क्या करेंगे net profit after tax तो net profit में से tax घटा दूआ और depreciation दिया है तो उसको जोड दूआ और total liability short term और long term दे रखी दोनों को जोड दूआ तो आपना answer आ जाएगा अगला activity ratio अब यह activity ratio में चार रेशो अपन को याद रखने किते रेशो याद रखने चार यानि कि कितने हुए थे total आओ total लगाने यहां पर तक आए थे हो और दो अपने उसके लिक्विडिटी रेशो के ग्यारा ग्यारा और यह चार पंदरा रेशो हो रहे हैं कोई यह कहते हैं कि सर एक दिन बचा है हम नहीं कर पाएंगा रहे क्यों नहीं कर पाओगे तुम भी घाना काते हो इंसान हो तुम्हें बगवान ने बुद्धी दि हो एक बड़ जी के तो देखो मज़ा आएगा जीवन में थोड़ा सा मेहनत करना मत गभराओ आईए देखो यह चार रेशो अगर मेरी बात बुरी लगे तो थोड़ा पढ़ लेना है ना तेक है चार रेशो कौन से हैं एक्टिविटी रेशो पहला एक्टिविटी डिसेव अब यह एक्टिविटी का मतलब कि जो समान आ रहा है जा रहा है यानि कि इसमें भी तीन ही रेशो याद कर लेना अकाउंट रिसीवेबल टान ओवर रेशो आप देखो तीनों के अंदर एवरेज लिखा हुआ है एवरेज अकाउंट्स एवरेज टोटल कोर्स एवरेज ज दोस्तों जब आपने इसके अंदर डिवाइड वाइड और ऊपर आएगा ओपनिंग और इतर होगा क्लोजिंग कि ओपनिंग बेलेंस प्लस क्लोजिंग बेलेंस अब आओ इसके अंदर जब अपन चेक कर रहें ना सुरी एकाउंट रिसेवेबल अकाउंट रेवेन्यू यानि कि टोटल सेल्स टोटल सेल्स एवरेज अकाउंट ओपनिंग बी आर्प्लस क्लोजिंग बियार अब मर्चेंटाइज इस चलो यह वाला भी दिखाई देते हैं इसको क्यों छोड़े हूं इसको नहीं चोड़ रहे चलो क्या लिगान मर्चंटाइज इन्वेंट्री नाम इसा बड़ा रख दिया तो कॉस्ट आफ सेल्स सी ओ जी एस इसको बोलते है कॉस्ट आफ सेल्स क्या होती है जो भी आप लागत में खर्चा करते हो जैसे पर्चेस हो गया और सारे ट्रेडिंग अकाउंट के एक्सेंस कॉस्ट ऑफ सेल्स होती है या नहीं सेल्स में से जिक्रॉस प्रॉफिट सी ओ जी एस का फॉर्मूला याद रख ले ना सी ओ जी एस कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल से जैस माइनास जी पी ग्रोस प्रॉफिट फॉर्मूला है एक फॉर्मूला याद रख लो यही आता है अधिकता विज़त दो तिन फॉर्मूला लेकिन यह पॉपुलर है तीक है डिवाइड़ वाइवरेज एवरेज के हैं ओपनिंग स्टॉप फ्लस क्लोजिंग स्टॉप इंकम आगे बढ़ गए और यहां पर रेवन इकोल टो टो टोल सेल्स पी अगर आपको मिल जाएगी तो वह भी रेविन्यू का पार हो जाती है अब मार्केट केपिटलाइजेशन अब यह नया रेशो दिया हुआ है विसे रेशो नहीं है लेकिन मार्केट केपिटलाइजे का एक फ़र्मुला में नहीं लिख दिया टोटल नंबर शेर अलोटेट वाइप कॉम्पनी और करेंट मार्केट प्रैस तर नहीं समझा आया अरे मत समझो मत समझो क्योंकि मैं समझा रहा हूं मार्केट कैपिटिलाइजेशन में क्या है जो हमने शेर अलोट करें और उनकी जो मार्केट वेल्यू है उसको मल्टिप्लाइ कर देना शेर अलोटेट डिवाइड वाए जैसे की पेटियम साब ने 1500 रुपे में शेर अलोट किये दें आज वो पानसो साड़े पानसो में कुटा रहे तो वो शेर अलोटेट पान्दरा सो रुपे था और मार्केट वेल्यू इतना ना वो शेर नंबर ऑफ शेर की बात है आपके कि बात है नंबर ओफ शेर दस हजाए शेर अल अब leverage ratio, I hope यह last होगा, हाँ, यह leverage ratio है, leverage ratio, debt upon equity याद रख लेना, ज्यादा इतने परेशान होने की बात नहीं है, total debt upon total equity, total debt upon total equity, तो सर यह debt क्या होता है, अरे debt का मतलब होता है, उधार, debt का मतलब होता है, उधार, उधार को इंगलीश में कहते हैं, loan, upon equity, equity का मतलब क्या होता है, capital से होता है, पर यह equity में capital प्लस reserve जोड दिये जाते हैं, तो loan divided by capital plus equity, loan plus capital plus reserve, और कभी-कभी तो exam में आपका लखी दे रहा, आपका debt भी दिया हुआ होगा, और equity भी जी भी होगी, दोनों ही अलब से दिया वे होगे, इसके numerical कितने जने करना चाते हैं, जरह मुझे comment box में बताइएगा, कि इसके numerical करवा दूं, कि इसका आपको theory confirm है, total assets है, total debt upon total assets, total debt upon total equity plus total debt, debt capital ratio और EBIT के full form है, earning before interest, tax, depreciation and amortization, total debts upon interest before, earning before interest, earning क्या है, sales है, earning क्या है, sales है, यह चार, इच्छा, यह भी याद नहों तो चलेगा, यहाँ पर तीन formula है, ठीक है, एक formula यह रहा, चार, चार के बाद तीन, चार formula इसमें लिख लिए, चार और चार, आठ, आठ के बाद एक solvency का हो गया, नो, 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 अटरा, अटरा और दो, एक्टिस formula है, total, कितने formula है, 21 formula, 21 formula है, तो सर, यह 21 formula है, आप कैसे याद करें, अभी भी याद नहीं हुआ, तो मैं टेलिग्राम ग्रूप के उपर, 21-21 formula का, पीडियर, बेच चुगा हूँ, जिसमें केवल ratio ratio लिखे में है, formula formula लिखे में, वहाँ से याद करो, याद तो करने बढ़ेंगे, बिना formula याद किये, exam में question बनने वाला नहीं है, अभी मैं एक दो question, इसके ratio analysis के भी numerical कराने की कोशिश कर रहा हूँ, उससे बेले 5 unit बना के तुरंट आपके पास आ रही है, तेक है, कराऊंगा जरूर रिविजन, वादा करता हूँ, safe unit का रिविजन अभी कराऊंगा, थोड़ी देर में कराऊंगा, मेरा साथ बने रहिएगा, and thanks for watching my this video, I really appreciate your time, thank you.